तो स्टार्ट करते हैं dissolution का अनसॉल्व सम में सम नंबर 1। देखते हैं क्वेश्चन क्या दिया है। क्वेश्चन दिया है Ganesh and Kartik are partner sharing profit and losses equally. They decided to dissolve the firm on 31st March 2018. Their balance sheet was as under. अब ये टॉपिक का नाम है dissolution. पहले तो dissolution का मतलब समझ लेते और फिर सम के ऊपर जाएंगे। Dissolution, मैं बोल रहा हूँ एक पानी का ग्लास है, उसमें आप डिस्प्रिन को डाल दो, क्या होएगा? डिस्प्रिन टैबलेट तो मालूम है ना, उसको पानी में डालो तो क्या होएगा? मिक्स हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, मालूम नहीं पड़ेगा। नमक पानी में डालते हिलाते वो नमक भी गायब हो जाता है, मतलब वो डिसॉल्व हो जाता है, खत्म हो जाता है, बराबर है। तो dissolution का मतलब क्या है? खत्म होना। Dissolution का मतलब क्या है? खत्म होना। बात समझ में आया क्या? तो dissolution मतलब खत्म होना। अब आगे इसके नाम दिया पार्टनरशिप। Dissolution of Partnership मतलब पार्टनरशिप खत्म होना। अब पार्टनरशिप खत्म होने का रीजन क्या हो सकता है? हो सकता है पार्टनर में झगड़ा चल रहा है, बोले नहीं भाई हमको नहीं करने का बिजनेस, बंद कर दो। या तो भाई पार्टनर्स में से कोई एक पार्टनर मर गया जो मेन बिजनेस करता था, उसकी वजह से बिजनेस हो रहा वही मर गया है, या कंगाल हो गया, उसको बिजनेस में इंटरेस्ट नहीं, उसके वजह से डिसॉल्व हो सकता है। मतलब there are many different reasons. Business बंद होने का बहुत सारे रीजंस है, उसमें से एक रीजन हम ऐसा सोच रहे ये बिजनेस जो है ये लॉस में चल रहा है, तो हमने क्या सोचा, बिजनेस बंद कर देते। तो पहला कंडीशन अपने लिए आज जो अपन सम करने वाले वो कौन से केस पे करने वाले कि भाई बिजनेस को लॉस हो रहा है तो बिजनेस बंद हो रहा है। इस टॉपिक में हम लोग अलग अलग कंडीशंस पढ़ने वाले हैं। पहला कि भाई अगर बिजनेस लॉस मेकिंग है तो डिसॉल्व कैसे होगा, अगर पार्टनर इंसॉल्वेंट हो गया तो डिसॉल्व कैसे होगा, एक पार्टनर, दो पार्टनर, तीनों के तीनों partner. This is a big topic, बड़ा टॉपिक है, तो थोड़ा सा टाइम जाएगा करने के लिए, बट इसको पूरा कंप्लीटली अच्छे से करेंगे। क्लियर? तो अब मैंने पहले आपको बताया dissolution of Partnership मतलब पार्टनरशिप का बंद होना। क्लियर? अब पार्टनरशिप का बंद होने का अपन जो रीजन अभी अज्यूम कर रहे हैं वो क्या अज्यूम कर रहे हैं कि ये बिजनेस लॉस में चल रहा है, इसलिए बिजनेस बंद करना है। तो बिजनेस बंद करने के लिए कुछ एक स्टेप होगा जो अपने को फॉलो करना पड़ेगा। सर स्टेप क्या होगा? आपको अगर मैं बोलता हूं कि भाई आपको आपका घर खाली करना, दूसरे जगह पे जाना है, तो आप क्या करते हो? घर का सामान निकालते हो, हाँ या नहीं? घर का सामान निकाल के जो नया घर है उसमें जाके रखोगे, और नया घर का आपको पोजीशन मिला नहीं और ये खाली करना है तो आप क्या करोगे? किसी दोस्त को बोलेगा यार मेरे पास ये जो सामान है तेरे घर में रख, बाद में मैं जब मेरा घर आ जाएगा तो लेके चले जाऊंगा, ऐसे ही बोलते हो ना, हाँ या नहीं? तो उसी तरह अपने को अगर अपना बिजनेस बंद करना है तो बिजनेस का सामान सब निकाल के कहीं ना कहीं तो रखना पड़ेगा। अभी नया बिजनेस तो चालू नहीं कर रहे तो कहीं किसी के फ्रेंड के घर पे रखेंगे या कहीं ना कहीं तो रखेंगे।
क्लियर है? पक्का? तो अपना जो बिजनेस है जो बंद होने वाला है वो क्या है? तो जो क्वेश्चन में बैलेंस शीट दिया रहेगा वो मेरा दुकान है, बिजनेस है। जो क्वेश्चन में बैलेंस शीट दिया है ना आपको, वो आपका दुकान है, उसको आपको बंद करना है, उसमें शटर लगाना है। तो शटर लगाने के लिए उसके अंदर जो सामान है सब निकालना पड़ेगा और निकाल के कहीं ना कहीं तो रखना पड़ेगा। समझ में आया? अब क्योंकि नया बिजनेस चालू नहीं करने वाले तो ये सामान का क्या करना है, अभी रखा तो है बट बेच देना है, इसको रख के सड़ाना तो नहीं है। बात समझ में आया? तो आप क्या करोगे, आपका दुकान खाली करोगे, उसमें जो भी सामान है वो एक टेम्पररी कहीं पे जमा करोगे और फिर बाद में उसको बेचते रहोगे, यार लेके जाओ लेके जाओ लेके जाओ, सेल है, कम पैसे में लेके जाओ। आप बेच दोगे, बेच दोगे तो आपके पास पैसा आएगा। अब जब पैसा आएगा ना तो दुकान में आपने किसी से उधार लिया रहेगा तो उसको पैसा भी देना पड़ेगा। तो उस पैसे से आप क्या करें, भाई तेरा पैसा बाकी था तू लेके जा, तेरा पैसा बाकी था तू, सब पैसे को पे करेंगे, उधारी पे करेंगे। बात समझ में आया? उधारी पे करने के बाद अगर पैसा बचेगा तो अपन अपने पास रख लेंगे। बात क्लियर है क्या? तो यहाँ पे प्रोसेस क्या है, यहाँ पे प्रोसेस ऐसा है, दुकान खाली करो, दुकान खाली करके असेट्स यानी कि जो आपके प्रॉपर्टीज है उसको बेचो, बेच के पैसा जमा करो और उस पैसे से क्या करो, लायबिलिटीज को पे करो। समझ में आया? क्लियर है? तो यही हमारा स्टेप है। स्टेप नंबर 1, बैलेंस शीट खाली करो, मतलब दुकान खाली करो। बैलेंस शीट में क्या है, दुकान है, दुकान को खाली करो। अब दुकान में क्या है, असेट भी है और लायबिलिटीज भी है, तो असेट भी खाली करना है, लायबिलिटीज भी खाली करना है। बात समझ में आया क्या? पक्का? असेट अपना पैसा है, अपना प्रॉपर्टी, इसको खाली करो, जमा करो। लायबिलिटीज पराया धन है, भाई तेरे को पैसा दूंगा, रुक जा, खाली तो कर रहा हूं लेकिन तेरे को पैसा दूंगा मैं। समझ में आया क्या? तो असेट खाली करो, लायबिलिटीज खाली करो। दुकान खाली हो गया, अब भूल जाने का इसको, मतलब बैलेंस शीट जैसे ही खाली हो गया उसको भूल जाने का। अब क्या होगा, सामान आपका बाहर पड़ा है, दुकान में तो खत्म हो गया, तो आपके पास जो सामान पड़ा है, ए सामान चल बेचने चल, सामान को बेचो। जितने भी सामान है सबको बेचना है, जितने भी सामान है सबको बेचना है, एक भी सामान छूटना नहीं चाहिए। समझ में आया क्या? पूरा सामान बेचना है आपको। बेच के जो भी पैसा आया, 5,000, 10,000, 2 लाख, 5 लाख, 20 लाख, जो भी आया वो पूरा पैसा जमा करो और उस पैसे से क्या करो, भाई तेरा कितना है 5 लाख, ये ले, तेरा कितना है 20,000, ये ले, तो लायबिलिटीज को पे करो। असेट बेचो, लायबिलिटीज पे करो, असेट बेचो, लायबिलिटीज पे करो, असेट बेचो, लायबिलिटीज पे करो। प्रोसेस समझ में आया क्या? हाँ या नहीं? पहले बैलेंस शीट खाली करो, दूसरा असेट बेचो, लायबिलिटीज पे करो, असेट बेचो, लायबिलिटीज पे करो। क्लियर है क्या?
पक्का क्लियर? उसके बाद क्या है सर, Dissolution एक्सपेंसेस पे करो। सर ये क्या है? अरे जिसके पास है तुमने दुकान उधार पे लिया है सामान रखने के लिए, उसको तो पैसा देना पड़ेगा। तो भाई 10 दिन के लिए तेरा दुकान ले रहा हूं, ये ले 10 दिन का पैसा। अब ये 10 दिन का पैसा खर्चा क्यों हुआ? Because दुकान बंद किया, इसके पास सामान रखा, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, dissolution के वजह से dissolution एक्सपेंसेस है, तो उसको अपने को पे करना पड़ेगा। बात समझ में आया? अब उसके बाद क्या करेंगे सर, क्लोजिंग करेंगे, खत्म हो गया सम। ये 5 स्टेप में आपका dissolution होगा। पहला, दुकान खाली करो बोले तो बैलेंस शीट खाली करो। बैलेंस शीट में क्या है, असेट खाली करो, लायबिलिटीज खाली करो, असेट खाली करो, लायबिलिटीज खाली करो। समझ में आया? उसके बाद असेट बेचो, लायबिलिटीज पे करो, असेट बेचो, लायबिलिटीज पे करो। क्लियर है क्या? उसके बाद dissolution एक्सपेंसेस पे करो। समझ में आया? और उसके बाद क्लोजिंग करो। तो ये तो आपका स्टेप हो गया। बट उसके पहले होता है फॉर्मेट, क्योंकि हर एक इसमें मैंने आपको फॉर्मेट दिया है, तो इसमें भी मैंने आपको फॉर्मेट दिया है। अभी जो हम लोग कर रहे हैं वो लेजर अकाउंटिंग कर रहे हैं। लेजर अकाउंटिंग में आपने देखा रहेगा यहाँ पे कौन से कौन से अकाउंट है। रियलाइजेशन अकाउंट, सर इसका मतलब क्या है? बैलेंस शीट खाली किया था, सामान रखा था, तो ये मेरा एक गोडाउन है जिसमें मैंने सामान रखा है, टेम्पररी गोडाउन है जिसमें मैं सामान रखने वाला हूं। सामान मतलब बिजनेस का असेट्स रखने वाला हूं, बिजनेस का लायबिलिटीज रखने वाला हूं। बात समझ में आया? और फिर जब बेचूंगा तो वो किधर से बेचूंगा? गोडाउन से। पे करूंगा तो किधर से पे करूंगा? गोडाउन से। मतलब ये है वो रियलाइजेशन अकाउंट। समझ में आया? ये कहीं ना कहीं नॉमिनल अकाउंट भी है। नॉमिनल अकाउंट मतलब debit all expense and losses, credit all incomes and gain. समझ में आया? खर्चा है, लॉस है, डेबिट में लिखने का है, फायदा है, प्रॉफिट है, क्रेडिट पे लिखना है। समझ में आया क्या? क्लियर? पार्टनर्स कैपिटल तो आपको पता ही होगा। और एक नया अकाउंट यहां बनता है, वो है कैश अकाउंट। ये टैली होना चाहिए। क्लियर है? तो dissolution में 3 account, realisation account, partners capital account और बैलेंस, सॉरी कैश और बैंक अकाउंट। क्लियर है क्या? पक्का 100%। अब फॉर्मेट में जाते हैं, तो फॉर्मेट में आपको क्या लिखना है? To sundry asset by sundry liability. Sir ये क्यों लिखा आपने? अरे मैंने अभी तो बोला था बैलेंस शीट खाली करना है, असेट खाली करना है, लायबिलिटीज खाली करना है। तो इधर असेट भी आएगा और लायबिलिटीज भी आएगा। असेट डेबिट होता है, लायबिलिटीज क्रेडिट होता है, ये तो पता है। तो इधर पहले से फॉर्मेट लिखा है to sundry asset by sundry liabilities, to sundry asset by sundry liabilities, to sundry asset by sundry liabilities. समझ में आया क्या? उसके बाद to cash bank, to cash bank by cash bank, to cash bank, to cash bank by cash bank, to cash bank, to cash bank by cash bank. ये पहले से लिख के रखो। अगर ये लिख दिया है तो आपका काम खत्म हो गया है, खाली अमाउंट भरना और कुछ भी नहीं करना है।
बात समझ में आया? Dissolution का ये फॉर्मेट है, इतना लिख दो, उसके बाद खाली अमाउंट भरते रहो इसके अंदर। ओके, फिर से एक बार, to sundry asset by sundry liabilities, to sundry asset by sundry liabilities, to sundry asset by sundry liabilities, to cash a bank, to cash a bank by cash a bank, to cash a bank, to cash a bank by cash a bank. समझ में आया क्या? पार्टनर्स कैपिटल में तो मालूम है by balance brought down, to drawing हुआ तो लिख देंगे, बराबर है। और इधर लिख दिया है to balance brought down. Clear? यहां तक क्लियर है? चलो स्टार्ट करते हैं आज का सम, देखते हैं कैसे सॉल्व होगा। क्वेश्चन में आपको बैलेंस शीट बना के दिया है और पहले ही लाइन पे दिया था they decided to dissolve the firm. ये वर्ड जैसे ही मिल गया तब दिमाग की बत्ती जलनी चाहिए, सर ये dissolution का सम है, क्योंकि नॉर्मली हर क्वेश्चन आपको एक जैसा ही दिखेगा तो आप कंफ्यूज हो जाओगे सर हमको कौन सा टॉपिक करना है। तो वर्ड जब मिलता है dissolution तब समझ जाने का ये dissolution का सम है। ऐसा ही सम एडमिशन में भी आएगा, ऐसा ही रिटायरमेंट में भी क्वेश्चन आएगा, ऐसा ही डेथ में भी क्वेश्चन आएगा। बैलेंस शीट दिया रहेगा बट नीचे के लाइन पे लिया रहेगा A is admitted in the partnership, तो admission of partner, B is retire, retirement of partner, C is death, तो डेथ ऑफ पार्टनर। क्वेश्चन ऐसा ही रहेगा, तीनों टॉपिक में क्वेश्चन ऐसा ही आता है, तो समझने का कैसा, वर्ड आया dissolution मतलब dissolution वाला सम है। क्लियर? अब जब dissolution आया है तो ये आपका फॉर्मेट है। पहला क्या करना है, बैलेंस शीट खाली करना है, बराबर है। बैलेंस शीट बोले तो असेट खाली करना है, लायबिलिटीज खाली करना है, असेट खाली करना है, लायबिलिटीज खाली करना है। तो दुकान में जाएंगे, असेट चला जाते रहो खाली करने का, तो वहां से निकालो और ज्यादा सोचने का नहीं, सर टू सन्ड्री असेट आपने लिख के रखा है, इधर ला के रख दो, समझा गया। तो यहाँ पे आएंगे और लिख देंगे टू सन्ड्री असेट। बताओ कौन से कौन से अपने पास असेट है, तो यहाँ पे है बिल्डिंग, बराबर है, तो बिल्डिंग। उसके बाद क्या है, फर्नीचर है, उसके बाद डेटर्स है, डेटर्स लिख देते हैं। नेक्स्ट उसके बाद स्टॉक है, स्टॉक लिख देते हैं। उसके बाद बिल रिसीवेबल है, बिल रिसीवेबल लिख देते हैं। सर उसके बाद कैश है, कैश नहीं लिखने का, क्यों? क्योंकि कैश का तो अकाउंट बना है, तो इसको गोडाउन में नहीं रखेंगे। आप सीधी बात है, आपका पैसा गोडाउन में रखने वाले क्या नहीं, वो तो आपके पास ही रखोगे, और उसका मतलब है आप कैश अकाउंट में रखोगे। कितना है कैश? है 4,000। बाकी सबका amount fill in the blank करते। चलो बिल्डिंग का अमाउंट बोलो, क्या बात है, 88,000। नेक्स्ट उसके बाद 12,000। नेक्स्ट उसके बाद 32,000, उसके बाद 24,000, फिर उसके बाद 4,000। तो टोटल करना पड़ेगा इसका। चलो इसका टोटल कर लो तो 1,60,000।
कर लो टोटल। सर कैसे 1,60,000, खाली 4,000 मैंने अलग लिखा है ना, टोटल असेट का टोटल 1,64,000 है, उसमें से 4,000 इधर लिखा तो 160 रहेगा वो, करके देख सकते हो। यहाँ पे 88 प्लस 2 90, 1 लाख, 1 लाख, 1 लाख 30, 1 लाख 50 और ये 4 2 10, 1,60,000 हो गया। क्लियर है क्या? तो आपने असेट खाली कर दिया, असेट खाली हुआ। अब लायबिलिटीज खाली करना है, पहले असेट खाली करो, लायबिलिटीज खाली करो। तो लायबिलिटीज में क्या क्या दिख रहा है? लायबिलिटीज में मुझे क्रेडिटर्स दिख रहा है, बिल्स पेबल दिख रहा है, रिजर्व फंड दिख रहा है, कैपिटल दिख रहा है। सर कैपिटल तो कैपिटल अकाउंट में जाएगा, कैपिटल अकाउंट बना है तो कैपिटल अकाउंट में जाएगा। बोलो गणेश का कैपिटल कितना है? 40,000 है, बराबर। और कार्तिक का कैपिटल सर इसका 80,000 है, तो 40,000 और 80,000। ये समझ में आया? हमेशा याद रखो, आप खुद आपका दिमाग लगाओ, मेरा पैसा मैं गोडाउन में कभी नहीं रखने वाला हूं, मतलब पार्टनर का कैपिटल पार्टनर में जाएगा। एंड कोई भी रिजर्व या फंड ऐसा कुछ आपको लायबिलिटीज में दिख रहा है, रिजर्व या फंड आपको लायबिलिटी साइड पे दिख रहा है, मतलब वो किसका पैसा है मालूम है? पार्टनर का पैसा है। General reserve, capital reserve, revenue reserve, capital fund, general fund, ऐसा कुछ भी दिखाना तो इसका मतलब ये किसका है? पार्टनर का है। तो किसको देने का? पार्टनर को देने का, उसको गोडाउन में नहीं रखने का। वो लायबिलिटीज नहीं है, वो पार्टनर का पैसा है, तो पार्टनर को मिलना चाहिए, वो लायबिलिटीज नहीं है। बात समझ में आया? तो यहाँ पे आपको दिख रहा है रिजर्व फंड 20,000 रुपए, किसका है? पार्टनर का है। तो पार्टनर में कैसे डिस्ट्रीब्यूट करोगे? पहले लाइन पे दिया equally, partner share profit and losses equally है, तो भाई इक्वली दोनों को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। तो यहाँ पे बाय रिजर्व फंड कितना है? रिजर्व फंड 20,000 है, मतलब 10,000 इसको देंगे और 10,000 इसे देंगे। क्लियर हो गया? उसके अलावा क्रेडिटर्स और बिल्स पेबल, सर ये तो लायबिलिटीज है, क्रेडिटर्स मतलब पराया धन, उसको पैसा देना है, बिल्स पेबल को भी आपको पे करना है। तो मैंने आपको क्या बताया, असेट खाली करो और लायबिलिटीज खाली करो। तो लायबिलिटीज में सिर्फ दो ही लायबिलिटीज है, क्रेडिटर्स और बिल्स पेबल। बाकी जो लायबिलिटी साइड पे लिखा था वसीम, वो लायबिलिटी नहीं था, वो पार्टनर का पैसा था, इसलिए वो दोनों लायबिलिटीज यहाँ पे आ गया। एक्स्ट्रा जो लायबिलिटीज है वो गोडाउन में जाके जमा हो जाएगा। तो गोडाउन में लिखेंगे, पहले से लिख के रखा है सन्ड्री लायबिलिटीज। तो सन्ड्री लायबिलिटीज के अंदर क्या क्या आ जाएगा? एक आएगा क्रेडिटर्स और एक आ जाएगा बिल्स पेबल। तो क्रेडिटर्स का अमाउंट 18,400 और
18,400।
5600। टोटल करेंगे कितना आएगा, तो ये आपको आ जाएगा 19 19 24,000, बराबर है, 24,000 हो जाएगा ना। क्लियर यहां तक पक्का समझा आपने? स्टेप नंबर 1 कंप्लीट कर लिया। क्या? दुकान खाली कर दिया, असेट खाली हो गया, लायबिलिटी देखो पूरा बैलेंस शीट खाली हो गया, पूरा खाली हो गया। अब उसको भूल जाने का, उसका काम ही नहीं है। अब बैलेंस शीट का कुछ भी काम नहीं है, अब जो भी है वो सब ये, भाई मेरे पास इतना प्रॉपर्टी है, इसको मेरे को बेचने का है, बेच के पैसा जमा करना है और ये लायबिलिटीज को पे करना है, बस इतना काम है। सब असेट बेचना है और सारे लायबिलिटीज को पे करना है। अगर क्वेश्चन में इसके अलावा कुछ नहीं दिया है, कुछ दिया ही नहीं, इतना ही क्वेश्चन दिया और बोला डिसॉल्व हो गया, तो अपन खुद प्रॉपर्टी को बेचेंगे, जितने भी असेट्स है सबको बेचेंगे। बेचेंगे तो क्या आएगा? पैसा आएगा। पैसा आएगा मतलब कैश आएगा, कैश आएगा और सामान जाएगा, सामान आया था तो जाएगा तो क्रेडिट हो जाएगा। फिर लायबिलिटीज को पे करेंगे और बंद कर देंगे। अगर अपने को क्वेश्चन में एक भी एडजस्टमेंट नहीं दिया तो अपने को खुद से ऐसा करना पड़ेगा, और एडजस्टमेंट दिया है तो उसने जैसा बोला है वैसा बेचेंगे। क्लियर है? अब वो देगा ही एडजस्टमेंट, बराबर है कि नहीं? तो देखते एडजस्टमेंट क्या दिया है। एडजस्टमेंट दिया है assets were realise as under. Realise मतलब अंडरलाइन कर लो अगर मीनिंग नहीं मालूम है तो। रियलाइज मतलब बेचा, सेल किया, असेट सेल एज अंडर। कौन से कौन से असेट बेचा है? बिल्डिंग बेचा है, डेटर्स बेचा है, स्टॉक बेचा है, बिल रिसीवेबल बेचा है, बराबर है। असेट के अंदर उसने बिल्डिंग को बेच दिया, असेट के अंदर उसने डेटर्स को बेच दिया, असेट के अंदर उसने स्टॉक को बेच दिया और असेट के अंदर उसने बिल रिसीवेबल को बेच दिया। अब ये जब आया था, ये सब चीज जो आया था तब डेबिट साइड पे आया था, अब बेच रहे हैं तो क्रेडिट साइड पे जाएगा, बेचेंगे तो क्या आएगा? पैसा आएगा। देखो आपने पहले से लिख के रखा है बाय कैश और बैंक, इसको अंडरलाइन करना है। और इसमें काय का काय का पैसा है सर? बिल्डिंग का पैसा है, डेटर्स का पैसा है, स्टॉक का पैसा है, फर्नीचर का पैसा, फर्नीचर नहीं, बिल रिसीवेबल का पैसा है। तो बिल्स रिसीवेबल समझ में आया क्या सर? बिल्डिंग का पैसा कितना आया देखो जरा, 20 82,000 बिल्डिंग का पैसा आया। डेटर्स का कितना पैसा आया? 22,000 आया, क्या बात है। स्टॉक का 20,000 आया और 3,200, बराबर है। टोटल करते हैं तो यहां पे आ जाएगा 30 30 30 200, बराबर है। 2 और 2 4, 4 और 3 7 हो गया, 8 2 10 और 12। समझ में आया क्या? मतलब कितना पैसा आया? 1,27,200। पर ये तो एडजस्टमेंट है, एवरी एडजस्टमेंट आया।
One debit, one
One debit, one credit. कौन सी साइड पे लिखा? क्रेडिट साइड पे। क्रेडिट साइड पे लिखा मतलब क्रेडिट इफेक्ट, दूसरा इफेक्ट देने का डेबिट। अब पैसा आ रहा है ना, पैसा आ रहा है मतलब कैश और बैंक अकाउंट डेबिट हो जाएगा, बराबर है। तो यहाँ पे क्या लिखोगे? To realisation account. Cash की बुक में कैश का नाम कभी आएगा, अपने बुक में कभी नाम नहीं आएगा। तो रियलाइजेशन की बुक में कैश का नाम, तो कैश के बुक में रियलाइजेशन नाम। यहाँ पे रियलाइजेशन कितना आया? 1,27,200। बात समझ में आया क्या? इसमें कुछ भी डाउट है? क्लियर है पक्का 100%? तो अपने असेट्स बेच दिए? नहीं सर, खाली बिल्डिंग बेचा, डेटर बेचा, स्टॉक बेचा, बिल्डिंग, फर्नीचर अभी तक बेचा नहीं है। तो देखते आगे कुछ दिया है क्या। आगे दिया है Ganesh agree to take over furniture for 10,000। Ganesh क्या बोल रहा है? फर्नीचर मुझे दे दो, मैं लेके जा रहा हूं। अब फर्नीचर जब आया था तो डेबिट में आया था, अब वो ले जा रहा है तो क्रेडिट में जाएगा। तो यहां पे लिखोगे बाय गणेश कैपिटल, अंडरलाइन करके क्या ले जा रहा है भाई? फर्नीचर ले जा रहा है। कितने में ले जा रहा है? 10,000। सर ये तो एडजस्टमेंट है, एवरी एडजस्टमेंट है,
Two effect, one debit, one credit.
one debit one credit. Credit side पे लिखा मतलब क्रेडिट इफेक्ट, क्रेडिट साइड पे लिखा मतलब क्रेडिट। दूसरा इफेक्ट देने का है डेबिट। अब कौन ले जा रहा है? पार्टनर, तो उसके अकाउंट में लिखना पड़ेगा। इधर क्रेडिट तो पार्टनर के अकाउंट में debit, to realisation account, Ganesh के इसमें 10,000। सिंपल, हाँ या नहीं? सर सब असेट्स बिक गए, फर्नीचर, बिल्डिंग, डेटर, स्टॉक, सब असेट बिक गए, बराबर है। आगे क्या दिया है जरा एक बार देखते। रियलाइजेशन का खर्चा हुआ 2,000 रुपए। Dissolution खर्चा या रियलाइजेशन खर्चा एक ही बात है। कितना खर्चा हुआ? 2,000 रुपया खर्चा हुआ, एक्सपेंस, तो एक्सपेंस हुआ तो अपने लिए लॉस ही है ना। यहाँ पे टू Dissolution एक्सपेंस, कितना है dissolution एक्सपेंस सर? 2000। सर इधर डेबिट, दूसरा इफेक्ट देने का है क्रेडिट, खर्चा हुआ तो पैसा पे ही किया रहेगा आपने, तो कैश और बैंक अकाउंट के अंदर क्रेडिट बाय रियलाइजेशन अकाउंट, कितना? 2000। ये समझा सर? और कुछ भी क्वेश्चन में नहीं दिया है, खत्म हो गया, बराबर। तो आपको पहले मैंने बताया अगर कुछ नहीं बोला रहता तो आपको सब असेट्स बेचना है, सब लायबिलिटीज पे करना है। क्वेश्चन में कुछ भी नहीं बोला है लायबिलिटीज के बारे में, उसने नहीं बोला है, बट अपना फर्ज तो बनता है, अपन जेन्युइन आदमी लोग हैं, अपन क्या करेंगे भाई तेरा पैसा है तू लेके जा, तो ये बाय डिफॉल्ट करना पड़ेगा। बाय डिफॉल्ट अगर कुछ भी नहीं बोला है, अगर असेट का फर्नीचर का भी नहीं बोला रहता तो अपन फर्नीचर को बेचे सर कितने में बेचते? जितना उसका वैल्यू उतने में बेचते।
समझ में आया क्या? अगर कुछ नहीं बोला है, बिल्डिंग का नहीं, फर्नीचर कुछ भी नहीं बोला, तो जितना उसका वैल्यू है उतने में इनको बेच देने का, और जो पैसा जमा होगा कैश में आ जाएगा। उसके बाद लायबिलिटीज पे करेंगे। तो लायबिलिटीज में कौन सी कौन सी लायबिलिटीज है सर? क्रेडिटर्स और बिल्स पेबल, दोनों पे करना है, दोनों है क्रेडिट, पे करना है तो डेबिट, पे करना है मतलब पैसा जाएगा ना। टू कैश और बैंक पहले से लिख के रखा है। क्रेडिटर्स को पे करेंगे, बिल्स पेबल को पे करेंगे। क्रेडिटर्स को कितना पे करेंगे? 18,400, बिल्स पेबल को 5,600, टोटल कितना? 24,000, 24,000 ना। तो इधर डेबिट, दूसरा इफेक्ट देने का क्रेडिट, पे करेंगे तो पैसा जाएगा, पैसा जाएगा बाय रियलाइजेशन अकाउंट 24,000। समझ में आया सर? असेट खाली करो, लायबिलिटीज खाली को किया, असेट बेच दिया, लायबिलिटीज पे कर दिया, Dissolution एक्सपेंस पे कर दिया। सर अब क्लोजिंग है, चलो क्लोजिंग स्टार्ट करते, एक एक करके क्लोज करेंगे। कौन सा साइड ज्यादा लग रहा है? 160, 180, 120, 140, ये ज्यादा है डेबिट साइड, और मोस्टली यही आने वाला है सर। क्यों? क्योंकि Dissolution का रीजन क्या है? बिजनेस लॉस में चल रहा है, तो इधर 99% लॉस ही आएगा। क्लियर? तो एक्सपेंस का साइड ही ज्यादा रहेगा, तो ये साइड का टोटल कर लेते हैं। 3 0 3 0 3 0, तो 3 0 आ जाएगा, 4 और 2 6 हो जाएगा, 6 और 2 8 हो जाएगा और 1 आ जाएगा, 1,86,000। सेम टोटल यहाँ पे कर लेते 1,86,000, माइनस करते 2 0 2 0 2 0, तो 2 0 0 0 2, 2 में 8 ऐड करेंगे तो 10 आएगा, 10 का 0 और 1 ऊपर, 4 और 1 5, 5 और 7 12, 12 और 1 13, 13 में कितना ऐड करेंगे, सॉरी 13 नहीं, 4 और 1 5, 5 और 7 12, 12 में कितना ऐड करेंगे तो 6 आएगा, 12 में 4 ऐड करेंगे तो 16 आएगा, 16 का 6 और 1 ऊपर, 2 और 1 3, 3 और 2 5, 5 और 1 6, 6 में 2 ऐड करेंगे, 6 में 2 ऐड करेंगे तो 8 आएगा, 8 इधर 0 कैरी अप, और कुछ है क्या? 1 है, 1 में 0 ऐड करेंगे, मतलब कितना लॉस आया? 24,800। तो यहाँ पे बाय नेट लॉस, लॉस ना यहाँ पे। अब यहाँ पे गणेश और कार्तिक 2 है, इक्वली बांटना है 24,800 को, तो 12,400 12,400, यहाँ पे 12,400 12,400, टोटल 2800 24,800 आ जाएगा। इधर क्रेडिट, दूसरा इफेक्ट देना है डेबिट टू नेट लॉस, या तो रियलाइजेशन अकाउंट लिख देना। क्लियर है क्या? तो यहाँ पे अमाउंट आएगा 12,400 12,400। क्लियर हो गया क्या? अब इनका अकाउंट क्लोज करते, इनका अकाउंट क्लोज करते तो यही साइड ज्यादा है दोनों में, 80 और 10 90,000, 40 और 10 50,000, तो 50,000 90,000। चलो माइनस करेंगे, 0 में 0, 0 में 0, 4 में 6 ऐड करेंगे तो 10 और 1 ऊपर, 3 में 7 ऐड करेंगे तो 10, 1 ऊपर, 2 में 8 ऐड करेंगे तो 9। सॉरी किधर पहुंचे थे अपन, 3 0 में हो गया, 4 ऐड किया तो 10, 0 और 1, 3 में 7 ऐड करेंगे 10 और 1, 2 हो गया, 2 में आप 7 ऐड करोगे तो 9 आएगा, बराबर है, क्लियर हो गया। अब ये बाजू आते हैं, 2 0 तो 2 0 आ जाएगा, 2 0 में 2 0 ऐड करेंगे 2 0, 4 में 6 ऐड करेंगे तो 10, 0 और 1 ऊपर, 3 में 7 ऐड करेंगे तो 10, 0 और 1 ऊपर, 3 में 2 ऐड करेंगे तो 5 हो जाएगा। समझ में आया? अब ये यहां से कहां जाएगा, कैश में, तो यहाँ पे टू कैश और बैंक। इसके पहले आप बैलेंस लिखते थे पार्टनर में, बट ये बैलेंस नहीं है, कैश में चले जाएगा। इधर डेबिट तो ये बाजू आएगा तो credit by partners capital Ganesh और कार्तिक 27,600 और 77,400, 600, ठीक है। अब टोटल करते हैं इसका, 0 0 6 और 6 12, 14 और 1 15, 7 और 3 10। क्लियर है। अब ये बाजू का टोटल और ये बाजू का टोटल टैली होना चाहिए। 3 0 3 0 200 तो 200 आ जाएगा, बराबर है। 4 2 6, 6 और 5 11, 11 का 1 और 1, 2 और 1 3 और 1, तो 1,31,200। 3 0 3 0 तो 200 हो जाएगा, बराबर है। 7 4 11, 11 और 1, 3 और 1, तो 1,31,200। तो इस तरह से तुम्हारा dissolution का अनसॉल्व sum no 1 complete होता है। हर बार dissolution ऐसे ही होने वाला है, ये 99% फॉर्मेट ऐसा ही है, 1% फॉर्मेट बदलेगा, बट सारे सम्स ऐसे ही करने हैं। पहले से फॉर्मेट लिखो, बैलेंस शीट खाली करो, असेट्स बेचो, लायबिलिटीज पे करो और फिर क्लोजिंग कर दो। क्लियर हुआ? होपफुली आपको समझ में आया है। आज के लिए इतना ही।